हेलो दोस्तों, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। एक नए ब्लॉग में फिर से आप सबका स्वागत है। ये ब्लॉग है मंगलवार का और फ्रेंड्स ये जो टाइम होता है ना बहुत ही सुकून देने वाला होता है, क्योंकि इस समय तक जो है घर के मेरे सारे काम ख़त्म हो चुके हैं, साफ़ सफाई, नहाना और यहाँ पे मैं पूजा करके अब ऊपर आ चुकी हूँ तुलसा जी में जल चढ़ाने के लिए। तो एक फ्रेंड ने बोला था कि आप तीन बारी जो है तुलसी जी की परिक्रमा क्यों करते हैं। तो जैसे हम मंदिर में जाते हैं तो मंदिर में दर्शन करने के बाद मंदिर के चारों तरफ मतलब परिक्रमा करते हैं ना, तो वैसे ही परिक्रमा करते हैं, क्योंकि अगर स्पेस है तो आप तुलसी के जो आपका पौधा है उसके चारों तरफ आप तीन बारी परिक्रमा कर सकते हैं। अगर स्पेस नहीं है तो आप ऐसे ही घूम सकते हैं तीन बारी। तो इससे जो है घर में सुख समृद्धि शांति बनी रहती है।
और अच्छा, घर में जैसे एक भी बंदा पूजा पाठ करता हो ना तो उसका असर पूरे घर पे पड़ता है। ऐसा नहीं है कि वो पूजा पाठ का असर जो है सिर्फ उसी बंदे को मिले, पूरे घर पे जो है उसकी पॉजिटिविटी जो होती है ना वो बनी रहती है। तो चलिए फ्रेंड्स, आ गई हूँ मैं अब किचन में। तो अब बनेगा जी नाश्ता और बच्चे भी आज घर ही हैं क्योंकि उनके पेपर हो रहे हैं, तो दोनों के आज पेपर नहीं है, तो कल है इनका पेपर। तो आज मैंने सुबह बनाई है पत्ता गोभी की सब्ज़ी, हस्बैंड भी नाश्ता करके वही गए हैं और इसके बाद ही अब बस मुझे रोटियाँ बनानी है। तो जब सब्ज़ी वगैरह होती है तो फिर जो है हमारे घर में पराठे नहीं बनते, सब्ज़ी रोटी ही बनती है। तो बच्चों को काफ़ी भूख लगाई है क्योंकि वो भी नहा के तैयार हो चुके हैं। तो बस जो है रोटियां भी बनाती जा रही हूँ, साथ के साथ जो है उनकी प्लेटें लगा के उनको जो है नाश्ता देती जा रही हूँ। तो चलिए जी एक कमेंट पढ़ लेते हैं। उषा रानी जी से उनकी आईडी है और उनके अक्सर जो है वीडियोस पे कमेंट आते रहते हैं। तो आज उनके बेटे का बर्थडे है, उनके बेटे का नाम है रणवीर, जो कि 11 साल के हो गए हैं। तो रणवीर बेटा, आपको ढेर सारी शुभकामनाएं, बधाइयाँ आपके जन्मदिन की, और मेरी ओर से और पूरे यूट्यूब परिवार की ओर से। और उषा रानी जी आपको भी ढेर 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 सारी शुभकामनाएँ, क्योंकि इसकी हक पहली हकदार आप ही हैं, तो आपको भी बहुत सारी शुभकामनाएँ। और इसी तरीके से वीडियोस और चैनल को अपना प्यार और सपोर्ट देते रहिएगा। तो यहाँ पे मैंने दोनों बच्चों को नाश्ता दे दिया है और जो है अपने लिए भी रोटी बना के रख दी है। पहले मैं जो है यहाँ पे किचन साफ़ करूँगी। तो किचन और बर्तन जो होते हैं ना वो मैं पहले ही साफ़ कर लेती हूँ, जब हस्बैंड के लिए नाश्ता बनता है ना उसके बाद ही पूरी किचन को बहुत अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ। बस अभी जो है थोड़ा सा मुझे झाड़ना वगैरह है, जो आटा वगैरह गिर गया है उसको साफ़ करना है, तो यही मैं कर लेती हूँ फटाफट से। इसके बाद ही जो है नाश्ता करूँगी आराम से बैठ के। तो चलिए जी, जितना भी ऊपर आटा गिरा हुआ है सारा कुछ मैंने परात में ही झाड़ लिया है, क्योंकि जो आटा वगैरह होता है या खाना वगैरह होता है काउंटर टॉप में, उसको नीचे नहीं गिराना चाहिए, वो पैरों पे लगता है, मतलब अन्न होता है वो। तो इस तरीके से हाथ में लेके या फिर किसी बर्तन में लेके आप सिंक में कर सकते हैं या फिर अपना डस्टबिन में डाल सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे साथ हाथ के हाथ में जो है चकला बेलन को धो देती हूँ, उनको जूठे बर्तनों के साथ मिक्स नहीं रखती हूँ। इसके बाद ही मैं अपने लिए लगा लेती हूँ प्लेट। तो आज काफ़ी समय बाद जो है पत्ता गोभी की सब्ज़ी बनी है, मुझे पिछले सर्दियों में बनी होगी और आज बनी है। तो बस यहाँ पे मैंने साथ में सत्तू का हलवा भी बनाया है जो कि लड्डू गोपाल की भोग के लिए बनाया था। तो बस थोड़ा सा मैं ले लूँगी और इसके बाद ही जी चलते हैं आराम से बैठ के अब अब नाश्ता करते हैं। काम सारे कंप्लीट हो चुके हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, आप भी आ जाइए और नाश्ता करते हैं बढ़िया सा, उसके बाद करेंगे आगे के काम।
नाश्ता हो गया है, थोड़ी सी सब्जी बच गई है, इसको मैं कटोरी में रख के सब्जी कढ़ाई को खाली करके इसको धो दूंगी। तो आपके बालों को लेके काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं कि आप बालों पे क्या लगाते हो। तो मैं बालों पे ऐसा कुछ भी नहीं लगाती हूँ, बस जो है नहाने से पहले अच्छे से हेयर ऑयलिंग कर लेती हूँ और उसके दो घंटे बाद अपने बालों को धो लेती हूँ। ना मैं कंडीशनर यूज़ करती हूँ, ना ही सीरम वगैरह यूज़ करती हूँ। तो यहाँ पे बच्चे ना मजाक मस्ती कर रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बालों का भी हो गया। और एक कमेंट आता है कि ये घर आपका अपना है या किराए का है, तो घर अपना ही है। और हाँ, और एक छिपकली के लिए भी कमेंट आया था कि छिपकली के लिए क्या करते हो। तो देखिए मेरे मतलब मुझे दिखती तो नहीं है घर के अंदर, बाहर बालकनी में दिखती है छिपकलियाँ। हाँ, पहले बहुत हुआ करती थी। तो जब से मैं मोर पंखी होता है ना, वो मैंने रखा है अपने लिविंग रूम में, तो बस तब से जो है मुझे छिपकलियाँ बहुत कम नज़र आती है, एक आधा कभी कभार नज़र आ जाती है। तो मोर पंखी ना काफ़ी असरकारी होता है। बस ये है कि मोर पंखी जो है असली होना चाहिए, उसके आसपास जो है छिपकलियाँ नहीं आती हैं। तो बस यहाँ पे जो है काम मेरा कंप्लीट हो चुका है किचन का। तो बस सारे काम तो ख़त्म हो चुके हैं, बस लास्ट का काम रह रहा है, मुझे कपड़े धोने हैं ये। तो मैंने ये कपड़े जो है नहाने से पहले ही सर्फ में भिगोने रख दिए थे। तो कुछ इसमें वाइट कपड़े हैं, कुछ रेगुलर कपड़े हैं, तो सारे ही जो है मैंने भिगोने रख दिए थे, क्योंकि थोड़े से कपड़े होते हैं ना तो उसके लिए क्या मशीन लगाना, तो मैं हाथ से धोती रहती हूँ बीच बीच में कपड़े। तो इससे दो काम हो जाते हैं, अपनी भी कसरत हो जाती है, साथ में जो है बिजली पानी की भी बचत हो जाती है, क्योंकि मशीन में तो आपको पता ही है कि बिजली भी ज़्यादा खाती है और पानी भी ज़्यादा लगता है। तो चलिए जी, धुल गए हैं कपड़े।
तो जी अब मैं मिल रही हूँ आपको सीधा शाम को पाँच बजे का टाइम हो रहा है इस समय। तो बस कपड़े मैं दिन में ही लेके आ गई थी, क्योंकि आज ना अच्छी खासी धूप थी तो कपड़े जल्दी सूख जाते हैं, तो मैं उनको जो है टाइम पे लेके आ गई थी। और इसके बाद ही यहाँ पे उसके बाद मैंने रेस्ट किया दिन में। और दिन में हमने लंच में कुछ खास बनाया नहीं, वैसों के लिए मैगी बनाई क्योंकि खुशी अपने फ्रेंड के बर्थडे में चली गई। और नीचे से जो है कड़ी आ गई थी, दादी दे के गई थी कड़ी, तो बस मैंने सोचा अगर मुझे भूख लगेगी तो मैं एक आधा रोटी बना लूँगी, कड़ी के साथ खा लूँगी। वैसे तो सभी के सब्जी भी पड़ी हुई है पत्ता गोभी की, लेकिन बस भूख थी नहीं मुझे, तो बस सिर्फ मैंने कड़ी कड़ी खाई, रोटी वगैरह भी नहीं बनाई। तो बस इस तरीके से आज हमारा लंच का रहा शॉर्टकट। और यही होता है ना, जब एक बच्चा मतलब तीनों प्रॉपर हम रहते हैं ना खाना खाने के लिए, तो प्रॉपर ही जो है दाल चावल बनते हैं, लेकिन कभी कभार एक आधा इधर उधर हो जाता है तो फिर इस तरीके से ही शॉर्टकट मारा जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अच्छे से जो है तय लगेगी कपड़ों लगाऊँगी कपड़ों की, और साथ के साथ कपड़ों की तय लग जाए ना तो जैसे घर में पहनने वाले जो कपड़े होते हैं तो उन पर प्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और बस इनको हाथ के हाथ जो है अलमारी में भी लगा दूँगी। तो जब एक हाउसवाइफ घर में काम करती रहती है, इधर से उधर सारा घर को सेट करती रहती है ना, तो घर में एक पता है रौनक सी बनी रहती है, घर में चलता फिरता रहता है। तो कपड़े फोल्ड करने बैठी थी तो उससे पहले ही मैंने पूरा घर अच्छे से सेट कर लिया है। जो भी चीज़ें इधर उधर बिखरी हुई रहती है, दिन भर में बच्चे इधर उधर करते रहते हैं ना, तो वो सारा कुछ मैंने जो है जगह पे रख के पूरा जो है सोफ़े कवर वगैरह जो इधर उधर फैल जाते हैं तो कुशन वगैरह सारा कुछ सेट करके, क्योंकि इनके आने से पहले ना मैं सारा घर अच्छे से सेट कर लेती हूँ ताकि इनको भी अच्छा लगे ना, थके हारे आते हैं तो।
आंधी तूफान आ रहा है। चल रही है, बहुत तेज़ हवा चल रही है फ्रेंड्स, आंधी तूफान आ रहा है अभी। अरे देखना वो झंडा देखना कितना हिल रहा है। अरे ये देखो उनके कपड़े देखो जरा। अभी अभी हुआ ये मौसम चेंज, कबूतर उड़ गए। कबूतर सारे पंछी भी घबरा गए कि हुआ क्या ये अचानक मौसम को। <laughs> काला हो गया मौसम।
तो चलिए जी, अभी साढ़े पाँच बजे का टाइम हो रहा है। इससे पहले मैंने आपको दिखाया मौसम अचानक से इतना ज़्यादा मतलब अच्छा हो गया ना मतलब आंधी तूफान सा चलने लगा और काले काले बादल आ गए तो लगता है थोड़ी देर में बारिश भी हो जाएगी, ऐसा लग रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये आ चुके हैं, इनको मैंने एक गिलास पानी दे दिया है पीने के लिए। इसके बाद ही अब मैं रखूँगी चाय चाय बनाने के लिए। तो मैं वेट करती रहती हूँ इनका, क्योंकि साथ में ही हम चाय पीते हैं ना शाम वाली, क्योंकि बच्चे तो पीते नहीं हैं तो जब ये आते हैं तो तभी कभी कभार जैसे ये होता है कि ये ऑफिस से देर में आ रहे हैं या फिर कभी कभार पार्टी भी हो जाती है इन लोगों की, तो आठ नौ बजे आते हैं, तो उस दिन ना मेरी चाय भी स्किप हो जाती है, मैं चाय खुद के लिए बनाती नहीं हूँ। तो मुझे काफ़ी इंतज़ार रहता है इस टाइम का, मतलब इस वाली चाय का भी, क्योंकि बैठ के हम काफ़ी सारी बातें भी करते हैं और यही टाइम होता है जब हम चाय पी के आराम से जो है एक दूसरे के साथ टाइम भी बिताते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इनको थोड़ी सी भूख लग रही थी, तो इन्होंने कहा भूख लग रही है, तो मैंने कहा चलो जी स्माइली है मेरे पास, मुझे नहीं पता यार इनको वह कहते क्या हैं, हम ना रिलायंस से लेके आए थे इनको और ये अब ख़त्म भी हो रहे हैं, बल्कि तीन चार बारी तो हम पहले भी निकाल चुके हैं इनको चाय के लिए। तो बस इनको जो है फटाफट से करेंगे। तो ये फ्रीज़र में रखे रहते हैं ना, तो इन पे बर्फ़ लगी रहती है, तो इनको थोड़ा सा ना केयरफुली डालना पड़ता है। तो पूरी प्लानिंग बनी थी कि ऊपर छत पे चाय पीते हैं, मौसम अच्छा हो रहा है, लेकिन जैसे मैं चाय लेके ऊपर आई ना तो इतनी बारिश हो रही थी, तो बस अब नीचे यहाँ पर सीढ़ियों पे बैठ के ही चाय पी रहे हैं। तो थोड़ी देर में जो है बारिश भी बंद हो गई थी, अभी हम ऊपर ही हैं। जब हम ऊपर आते हैं छत पे ना, तो रोज़ डेली हम शाम को ना छत पे भी टहलने आते हैं। जब ये आ जाते हैं ना, कभी हम चाय छत पे ही ले आते हैं पीने के लिए, कभी जो है नीचे पी के फिर छत पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये ऊपर गए हैं, ऊपर वाली छत पे, वहाँ से देखिए आपको नज़ारा दिखा रहे हैं। तो ऊपर से ना बहुत ही अच्छा, आज तो मौसम भी इतना अच्छा हो रहा है और यहाँ से आपको ना मनसा देवी का मंदिर भी दिखाई देगा, जो कि हमारे घर से दिखाई देता है दूर पहाड़ी पे। तो अभी ना ये जूम करके दिखाएंगे, दिखाएंगे दिखाएंगे, जल्दी जल्दी दिखाओ। और यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा होगा पीछे एकदम दिख रहा है ना, ये ये है मनसा देवी का मंदिर, जो कि हमारे घर से आराम से दिख जाता है।
जय हो माता रानी की। और आप में से ए, एक कमेंट भी आया था कि हरिद्वार का जो है टूर कराइए, तो देखेंगे अभी थोड़ा सा मौसम भी ठीक हो जाए ना, तो बस जो है हरिद्वार का जो मार्केट है और इधर उधर जैसे मनसा देवी, चंडी देवी, हर की पौड़ी वगैरह, इस तरीके के जब हम जाएंगे ना तो ज़रूर जो है वहाँ की वीडियो बनाएंगे। तो बस यहाँ पे नीचे में थोड़ा सा गमलों में जैसे वैसे पत्ते हो जाते हैं ना, सूखे सूखे पत्ते, उनको गिरा के गमलों में ही डाल दे रही थी ताकि खाद बन जाती ना उनकी अच्छी। तो इधर पीछे देखिए जहाँ पे ये मंदिर सा आपको दिख रहा है, ये पूरा जो है बहुत बड़ा आश्रम है। तो हरिद्वार में तो आपको पता ही है कि आश्रम बहुत सारे हैं, तो ये भी हमारे घर के पास भी एक ही आश्रम है बड़ा सा। बहुत ही खूबसूरत व्यू, सच में मौसम इतना अच्छा हो गया था ना। उसके बाद छत से नीचे आने के बाद साढ़े छः बजे के करीब हम मार्केट गए हैं, थोड़ी सी सब्ज़ी लेके आए हैं क्योंकि सब्ज़ी नहीं थी, तो अभी डिनर के लिए भी कोई सब्ज़ी नहीं थी, तो बस गोभी और खीरा वगैरह लेके आए हैं। तो गोभी को मैंने काट के और उसको एक पानी में बॉयल करके अच्छे से छान के रख दिया है। और अब मैं काट रही हूँ यहाँ पे आलू। और आज की जो सब्ज़ी बनाने वाले हैं आलू गोभी की, ये बनाने वाले हैं। जा रही है बर्थडे में। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सब्जी के लिए चढ़ा दी है कढ़ाई, इसमें थोड़ा सा तेल डाला है। तो आज की जो सब्जी बन रही है वो हस्बैंड बना रहे हैं और बिना प्याज लहसुन के बन रही है। तो यहाँ पे जखिया का तड़का लगाया है जो कि हमारे गढ़वाल में लगता ही है हर सब्जी में, सूखी सब्जी में खास करके। इसके बाद ही लंबे लंबे मैंने आलू काट के रखे थे तो वो इसमें डाल दिए हैं। तो उसको तेल में अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे गोभी डाल दी है और गोभी को भी डालने के बाद इसको जो है काफ़ी देर, थोड़ी मतलब एक दो मिनट तक ये ऐसे ही भुनेंगे। तो इसके बाद ही जो है इसमें जो भी मिर्च मसाले हैं, तो अभी फ़िलहाल तो इसमें नमक डालेंगे, नमक स्वाद के अनुसार डाल दिया है। और इसके बाद इन्होंने ढक के रख दिया था। तो इनका भी ना सब्ज़ी बनाने का अपना ही तरीका है जो कि अलग ही होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आलू लेके भी आए थे हम अभी जब शाम को सब्ज़ी लेने गए थे, तो बस इनको भी रख दूँगी। तो आलू बिल्कुल ख़त्म हो रहे थे, तो जो दो चार आलू बचे थे वो मैंने सब्ज़ी में डाल दिए थे। और जो इनके नीचे मैं न्यूज़पेपर लगा के रखती हूँ उनको भी मैंने झाड़ दिया है। क्या डाला है आपने?
हल्दी धनिया मिर्च डालता हूँ।
अच्छा, बेसिक मसाले,
बस कुछ सिंपल सादा खाते हैं बस और कुछ नहीं ज़्यादा।
सिंपल सादा खाने में ही सही है, सेहत बनी रहती है।
तो जब आलू गोभी थोड़े से गल गए थे ना तो इसमें टमाटर डाल दिया है एक काट के, साथ में जो बेसिक मसाले होते हैं हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर और धनिया पाउडर डाल दिया है। नमक पहले ही डाल चुके थे। और अब इसको धीमी एकदम सिम आंच पे पकाएंगे धीरे धीरे। सब्जी जब सिम आंच पे पकती है ना तो बड़ी टेस्टी बनती है। साथ में अभी सब्जी पक रही है, इधर जो है मैंने आटा पहले ही गूँथ के रख दिया था। अब जो है मैं यहाँ पे रोटियाँ बनाऊँगी फटाफट से। तो रोटियाँ बनेंगी तो आज का हमारा डिनर रहेगा आलू गोभी की सब्जी, रोटी।
दोस्तों मैं बना रही हूँ रोटी, सब्जी बन चुकी है, मतलब थोड़ी सी कसर रह रही है, सब्जी उधर रख दी है, इधर मैं रोटियाँ बनाने लगी हूँ। आज मेरा काम बहुत आसान कर दिया, बहुत हेल्प कर दी इन्होंने सब्जी बना के। और दूसरों के हाथ की सब्जी अच्छी लगती है ना, रोज़ रोज़ अपने हाथ का खा के हम बोर हो जाते हैं। तो चलिए मैं फटाफट से बनाती हूँ रोटी, फिर मिलती हूँ आपसे।
तो दोस्तों यहाँ पे नौ बज के चालीस मिनट हो चुके हैं, डिनर हमने कर लिया है, साथ में मैंने बर्तन भी धो लिए और ऊपर से काउंटर टॉप और किचन गैस वगैरह सारा कुछ अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब आती है नीचे की बारी, तो नीचे लगा लेंगे एक पोछा। तो नीचे ना जब खाना वाना बनाओ तो काफ़ी कुछ गिर जाता है, तो उसको मैं पोछे में ही लेके जो है यहीं पे दरवाजे के पीछे इकट्ठा कर देती हूँ, मतलब बाहर नहीं करती हूँ। तो चलिए जी, इस तरीके से रात को भी सोने से पहले सब कुछ साफ़ सुथरा करके सारा कुछ साफ़ सुथरा रहता है तो अच्छा लगता है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस तरीके से रहता है मेरा पूरा दिन भर का रूटीन। सुबह आज मैंने नौ बजे से शुरू करी वीडियो और अभी रात के साढ़े नौ बजे तक का रूटीन कैसा लगा आपको बताइएगा ज़रूर। और वीडियो पे पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपना खूब सारा ख्याल रखिएगा। Bye bye, good night.